पीले दांतों को वाइट बनाने के लिए मार्केट में एक टीट वाइटनिंग पेन आता है। ये पेन आगे से ब्रश की शेप में होता है। इसको अपने दांतों पे लगाने से दांत इंस्टेंट ही सफ़ेद हो जाते हैं। बहुत लोग अपने दांतों को चमकाने के लिए इस टीथ वाइटनिंग पेन का यूज करते हैं, लेकिन ये परमानेंट नहीं होता है। थोड़ी देर के लिए इसका असर रहता है, उसके बाद में दांत फिर से पीले हो जाते हैं। और इस पेन की कॉस्ट शुरू होती है लगभग तीन सौ रुपये से। तो थोड़ी देर के लिए दांतों को सफ़ेद करने के लिए इतने सारे रुपये क्यों वेस्ट किए जाएँ? इसके बजाय हम अपने घर में अवेलेबल चीज़ों से फ्री में अपने दांतों को वाइट बनाएंगे। आज मैं आपके साथ एक ऐसा ज़बरदस्त नुस्खा शेयर कर रही हूँ, इसका इस्तेमाल करने के बाद में आपके पीले पड़े हुए दांत मोतियों की तरह चमक जाएंगे। नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से वेलकम है pink she पर। मेरे ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए pink she चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं जब भी वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो सबसे पहले हमको ज़रूरत पड़ने वाली है एक बनाना की। बनाना काफ़ी अच्छे से पका हुआ होना चाहिए, जितना ज़्यादा पका हुआ केला होगा उतना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस बनाने के ऊपर जो छिलका है वो हमको चाहिए होगा, इसको हम निकाल लेते हैं। बनाना जब अच्छे से पक जाता है तो उसकी ऊपरी जो स्किन होती है वो सॉफ्ट हो जाती है और इसको निकालते हुए वो टूटने लगती है। तो इस तरह का छिलका हमको चाहिए होगा। तो इस छिलके को उठा के हम साइड में रख देते हैं और एक पेस्ट बना के रेडी करेंगे। तो इस पेस्ट को बनाने के लिए हमको सबसे पहले ज़रूरत होगी हल्दी की। मैं यहाँ पे ले रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम इसके अंदर मिक्स करेंगे वो है नमक। एक चम्मच मैं यहाँ पे नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। हल्दी और नमक हमारे दांतों के पीलेपन को हटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे से काम करते हैं। इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिए दोनों चीज़ों को। इसके बाद में एंड में हम इसके अंदर ऐड करेंगे सरसों का तेल। जितना इसका पेस्ट बनाने के लिए ऑयल की ज़रूरत हो उतना ही सरसों का तेल इसके अंदर ऐड कर दीजिए। और ये जो पेस्ट बना है ये हमारे दांतों को चमकाने के लिए बहुत ही अच्छे से काम करेगा। इसके बाद में इस पेस्ट को आपको रख देना है। ये छिलका जो हमने कट करके रखा हुआ है बनाना का, उसके ऊपर लगा लेना है और इस तरह से आपको अपने पीले दांतों पे इसको अच्छे से रब करना है। केले के छिलके के सहित इसको पेस्ट को आपको लगाना होगा। इस तरह से करने से ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव तरीके से काम करेगा दांतों के पीलेपन को हटाने के लिए। इस तरह से रगड़ रगड़ के आपको अपने दांतों पे इसको लगाना होगा, इससे कि सारा पीलापन निकल जाएगा। अगर आपके हल्के पीले दांत हैं तो पहली ही बार में आपको इसका फ़र्क दिखाई देने लगेगा। अगर आपके ज़्यादा पीले दांत हैं तो आपको इसे हफ्ते में तीन बार ज़रूर करना होगा, जिससे आपके दांत एक हफ्ते के अंदर ही सफ़ेद हो जाएंगे।
इसको लगाने के बाद में आप अपने दांतों को नॉर्मल पानी से धो के साफ़ कर लीजिए। मुझे उम्मीद है कि आज का video आपको पसंद आया होगा। अगर आपको video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और pink she channel को सब्सक्राइब ज़रूर करना।